तो hello and welcome techbro Raman. अगर आपके शहर में jio के 5G के नेटवर्क आ गए हैं लेकिन आपके फ़ोन में आप 5G का आनंद नहीं ले पा रहे हैं, Unlimited 5G डेटा का आनंद आप लोग नहीं ले पा रहे हैं, तो उसके लिए ये वीडियो है। इसका सोल्यूशन आपको देने के लिए वीडियो बना रहे हैं कि कैसे आप अपने फ़ोन में 5G के टावर ला सकते हैं और 5G का Unlimited डेटा का आप आनंद ले पाएंगे। तो चलिए इस वीडियो में सोल्यूशन की बात करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि दो सौ उनतालीस किसने टर्म्स रखी थी jio वालों ने कि दो सौ उनतालीस रुपये से ज़्यादा अगर आपका रिचार्ज होगा तो ही आपको 5G का Unlimited डेटा मिलेगा। लेकिन अगर आपने 79 का रिचार्ज कर रखा है, 100 कुछ का रिचार्ज कर रखा है, 209 का रिचार्ज कर रखा है, तब भी ये ऑफर आपको मिलेगा। माई jio की ऐप पे जाके चेक कर लीजिएगा। तो चलिए माई jio की ऐप पे लेके चलते हैं और देखते हैं कि कैसे आप 5G unlimited data का इस्तेमाल कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं and make sure to subscribe techbro Raman.
और कुछ इस तरीके का जो ये पॉपअप है, congratulation you have been upgraded to Jio welcome offer, unlock true 5G now. तो सभी के अगर शहर में आपका 5G आ चुका है तो ऐसा कुछ पॉपअप आपका आ गया होगा और इस पर आप क्लिक करते हैं। साथ में आपका जो प्लान है उसमें भी एड ऑन में आप देख पाएंगे तो Unlimited 5G डेटा का ये जो Unlimited 5G डेटा का जो पैक है वो भी आपके ऐड ऑन हो चुका होगा, आपके पहले से ही कोई भी आपके पास पैक हो उस पर। हालांकि ये रूल है कि दो सौ उनतालीस का आपका पैक होना चाहिए, लेकिन मेरा 209 का पैक था, उसके बाद भी ये Unlimited डेटा पैक जो है वो ऐड ऑन हो गया था। अब बात करते हैं मेन दिक्कत इसमें क्या है। सी, इस पर आप जब गेट स्टार्टेड पर क्लिक करते हैं तो आपके साथ ये समस्या आपको देखने को मिलेगी। That is, यहाँ पे देखिए Jio welcome offer click, 5G click and last में ये जो चीज़ है ये आपको शायद देखने के लिए मिल रही होगी, that is ensure your 5G setting are enabled, go to setting, mobile data, SIM, voice, data network, enable 5G network. तो अब सॉल्यूशन की बात कर लेते हैं। देखिए 5G वो इसलिए नहीं पकड़ पा रहा है क्योंकि यहाँ पे LTE यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है। देखिए मैं आईफोन की बात कर रहा हूँ, अगर आपके पास एंड्रॉयड भी है उसमें भी आपको यही कुछ करना है। मोबाइल डेटा में आप लोग देखते हैं तो आपका मोबाइल डेटा ऑप्शन में 5G ऑन है, 5G आप ऑटो भी कर सकते हो, 5G स्टैंड अलोन भी कर सकते हो। तो 5G तो एक्टिवेट है लेकिन टावर जो है वो LTE के आ रहे हैं। तो चलिए सोल्यूशन हम लोग कर लेते हैं। फ़ोन को रिस्टार्ट करने के बाद भी अगर नहीं होता है तो हम लोग क्या करेंगे, फ़्लाइट मोड पे जाएंगे और इसको ऑन ऑफ कर देंगे। फ़्लाइट मोड ऑफ कर दिया, फ़्लाइट मोड ऑन कर दिया और अब देखेंगे ऊपर तो देखिए LTE अभी भी है। फिर से नाउ अब आप देख सकते हैं तो 5G के टावर मेरे आ गए हैं फ़्लाइट मोड पे डालने के बाद। तो कुछ ऐसी ही प्रक्रिया आपको करनी है, अगर आपके नेटवर्क जो नहीं आ रहे हैं आपको फ़्लाइट मोड पे डालना है और फ़्लाइट मोड से ऑन ऑफ ऑन ऑफ करना है, 5G के नेटवर्क आपके आ जाएंगे। तो आई होप आपको सोल्यूशन मिल गया होगा। अगर ये भी करने के बाद आपके 5G के टावर नहीं आ रहे हैं तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है।
करने के बाद भी अगर आपके 5G के नेटवर्क नहीं आ रहे हैं, 4G या फिर LTE अभी तक भी आपका लिखा हुआ आ रहा है, तो ये बात आपके समझने की है, वो ये है कि 5G अभी तक पूरी तरीके से कवरेज 5 की नहीं आई है। देखिए, जब 3G से 4G आया था उसके बाद jio में क्या होता था कि एक कमरे में नेटवर्क आते थे, दूसरे कमरे में 4G के नेटवर्क नहीं आते थे। कुछ ऐसा ही अभी 5G हो रहा है। तो आप ट्राई करेंगे किसी दूसरे रूम में जा कर के ट्राई कर लीजिएगा, अपने घर की छत पे जाके ट्राई कर लेगा, या फिर कोई दूसरी लोकेशन पर आप लोग ट्राई कर लीजिएगा, वहाँ पे आपको 5G के जो है टावर मिल जाएंगे। अगर नहीं आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि जहाँ पर इस समय आप बैठे हो, जिस कमरे में बैठे हो या जिस लोकेशन पर हो, भले ही आपके शहर में तो 5G है, लेकिन जिस कोने में आप लोग बैठे हो वहाँ पर 5G की प्रॉपर कवरेज नहीं है, इस वजह से वो नहीं आ रहा है। तो ये चीज़ें हैं कि आप लोग इतना सब करने के बाद भी आपके 5G के टावर नहीं आ पा रहे हैं। तो आप लोकेशन चेंज करने का ट्राई एक बार ज़रूर कीजिएगा। अपने घर के स्टेशन या कोई अच्छी जगह, कोई वीआईपी इलाके में जाके आप ट्राई करिएगा, 5G के नेटवर्क आपके आने शुरू हो जाएंगे। तो यही इसका सिंपल सा सॉल्यूशन है। बाकी अगर आप एक अच्छे इलाके में रहते हो जहाँ पर 5G का टावर है, तो आप फ्लाइट मोड करेंगे, on off on off on off करेंगे तो आपका 5G आ जाएगा। दूसरी इसमें आपको समस्या क्या हो सकती है, तो दूसरी इसमें आपकी समस्या ये हो सकती है कि ये जो आपका नेटवर्क है वो 5G to 4G automatically switch हो जाता है जब किसी की कॉल आती है, या फिर अगर 5G का टावर वीक होता है। मान लीजिए आपने कोई मूवी डाउनलोड पर लगा दी है और 5G के टावर वीक हो गए तो वो ऑटोमेटिकली 4G में स्विच हो जाएगा। तो 4G का जो आपका एग्जिस्टिंग पैक है, मान लो आप 1.5 GB पर डे पर चल रहे हो, तो ये 1.5 GB आपका एकदम ही ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, तो ये बात भी आपको ध्यान रख लेनी है कि ये फाइव फोर जी वाला पैक आपका एकदम ख़त्म होने के चांस रहते हैं। तो ये सॉल्यूशन है, आई होप आप इस सॉल्यूशन को करेंगे। आप फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लीजिएगा 5G के टावर चुनने के बाद, तो 5G आपका फ़ोन में आने शुरू हो जाएंगे। सो आई होप इस वीडियो से आपको सहायता मिली होगी। Thank you for watching techbro Raman.